नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से आप सभी का हम इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मित्रों, मनुष्य के जीवन में ग्रहों के बदलने के अनुसार मनुष्य का जीवन, मनुष्य का सुख, मनुष्य का दुख, मनुष्य के शारीरिक कष्टों तथा मनुष्य के मानसिक और सुख शांति की प्राप्ति ग्रहों के अनुसार ही होती है। ऐसे में भगवान की कृपा मनुष्य के जीवन में प्राप्त करना बहुत ही अच्छा होता है। ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए आने वाला समय। मित्रों, आपके ग्रहों की स्थितियाँ कैसी हैं, आपका समय, दिनचर्या और आपका स्वास्थ्य कैसा है, धन की स्थितियाँ कैसी रहेंगी, व्यापार की स्थितियाँ कैसी रहेंगी, व्यापार, व्यवसाय, करियर और लव लाइफ में आपको कौन सी बड़ी सफलता मिलने वाली है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की पूजा उपासना किस प्रकार से करके धन दौलत की प्राप्ति कर सकते हैं, रुपए पैसे में बढ़ोतरी कर सकते हैं और आप अपने सभी दुश्मनों को पराजित कर सकते हैं। धन की देवी माता लक्ष्मी जी की पूजा उपासना करके किस प्रकार से उनको प्रसन्न करके आप अपने घर धन की देवी माता लक्ष्मी जी को बुला सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, ग्रहों के चाल ये इशारा कर रही हैं कि आपके लिए आने वाला समय मिश्रित परिणाम दायक रहेगा। कई मामलों में आपको सफलता मिलेगी। आपकी मेहनत से कार्य में सिद्धि की प्राप्ति होगी। आप किसी धार्मिक यात्रा पर जाने की बात मना सकते हैं, लेकिन आपके जीवन में इस समय पैसों को लेकर जो भी तंगियां चल रही हैं, पैसों को लेकर जो भी आपकी अड़चने आ रही हैं, उन सभी से आपको छुटकारा मिलने वाला है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। धन के क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। परिवार वालों का, रिश्तेदारों का और सगे संबंधियों का आपको सहयोग मिलने वाला है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप अगर संतान सुख से वंचित हैं, बहुत प्रयास करने के बाद भी अगर आपको संतान सुखों की प्राप्ति नहीं हो रही है तो वह अब प्राप्त होने का इशारा दिख रहा है। इस समय सूर्य के राशि परिवर्तन होने की वजह से आपके कार्य क्षेत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। घर वाले, परिवार वाले और समाज वाले आपकी इज्जत करने वाले हैं। आपके मान सम्मान में, इज्जत में बढ़ोतरी होने वाली है। दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं, पुराने किसी मन मुटाव को दूर कर सकते हैं, पुराने रिश्तेदारों के साथ मुलाकात कर सकते हैं। करियर की दृष्टि से भी आज का दिन मजबूती के साथ आपका साथ देगा। भाग्य का साथ होने की वजह से कार्य क्षेत्र में बड़ी सफलता की प्राप्ति होगी। बिजनेस करने वालों को भी सफलता मिलेगी। निजी जीवन में भी आपका इस समय पारिवारिक तालमेल बनाने की जरूरत रहेगी। आप और आपके सहयोगी दोनों आपका पूरा साथ देने वाले हैं, लेकिन निजी जीवन में आपका तनाव रह सकता है, लेकिन यह समय के साथ दूर होने वाला है। मित्रों, सावधान, आगे की बातें रहस्यमयी रहेंगी, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए। इसलिए आगे की जानकारियों को आप पूरे ही गौर से सुनें। चंद्रमा राशि से दूसरे भाव में और आपकी राशि में राहु की उपस्थिति आज आपका मान सम्मान दिलवाने वाला है और ये आपके लिए तथा आपके परिवार के लिए शुभ फलदायक रहेगा। आपके मान सम्मान में, प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। मित्रों, अगर आप बेरोजगार युवक हैं, कई सालों से, कई महीनों से, कई दिनों से आप रोजगार की तलाश कर रहे हैं या फिर आप अपना स्वयं का रोजगार करने का विचार कर रहे हैं, तो मित्रों, रोजगार के क्षेत्र में आपके किए गए प्रयास वो सारे के सारे फल आज आपको देने वाले हैं। कार्य क्षेत्र में भी आपको अच्छा खासा परिणाम की प्राप्ति होगी। आप किसी जॉब या इंटरव्यू को दिए हैं तो वो भी आज आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति करवा सकते हैं, आपकी नौकरी लगवा सकते हैं और कार्यक्षेत्र में भी आपका मन लगा रहेगा। आज आर्थिक तौर पर आपका दिन मजबूत रहेगा। घर के जरूरी कामों में हाथ बटाने की कोशिश करें। कुम्भ राशि वालों, रुके हुए काम भी आज आपके पूरे हो सकते हैं, जिससे कि आपको खुशियां मिलेंगी। परिवार के बुजुर्गों के साथ आशीर्वाद लेकर कार्य को करने का पूरा करें, आपके सभी रुके पड़े कार्य भी पूरे होंगे। मित्रों, अगर आप आज घर से बाहर जा रहे हैं, अगर आप घर से बाहर किसी भी काम को करने के लिए जा रहे हैं, तो आज के दिन आप सभी देवी देवताओं को प्रणाम करके, इष्ट देवताओं को प्रणाम करके और अपने सारे पूर्वजों को याद करके वो प्रणाम करके घर से बाहर निकलें। आपके सारे कार्य पूरे होंगे और आ रही सारी की सारी बाधाएं आपके जीवन में दूर होने वाली हैं।
कार्यक्षेत्र में भी आपको सफलता मिलने वाला है। आर्थिक तौर पर आज का दिन मजबूती के साथ रहने वाला है। आप रुके हुए कार्य को भी पूरा होता हुआ आज देख सकोगे, जिससे कि आपको खुशी की प्राप्ति होंगी। परिवार के बुजुर्गों के आशीर्वाद से कार्य पूरे होंगे। आज आपका भाग्य और आपका नसीब दोनों साथ देने वाला है। इसलिए अगर आप प्रॉपर्टी डीलर हैं और कहीं निवेश करने का प्लान बना रहे हैं तो आज के दिन आप यह प्लान को पूरा कर सकते हैं और आप कहीं भी, भी निवेश करने से पहले अच्छे से जानकार व्यक्तियों से सलाह लेकर ही कार्य को करने की कोशिश करें। ग्रहों की स्थितियां आपके भाग्य को बदलेंगी और बिजनेस में भी आपको लाभ की प्राप्ति होंगी। लेकिन बेवजह वाद विवाद में न पड़ें, बेवजह नए शत्रुओं को बनाने की कोशिश न करें, बेवजह किसी के साथ बकझक या बेफजूल की बातों में अपना दिन जाया न करें। आज के दिन आप अगर ऐसा करोगे तो बेवजह आपके शत्रु पैदा होंगे, जिससे कि आपकी चिंताएं बढ़ेंगी। इसलिए आपको सावधान रहने की जरूरत होगी। आज आपके माता के स्वास्थ्य में परिवर्तन हो सकता है। माता पिता के स्वास्थ्य काफी अच्छा रहेगा और लंबे समय से अगर आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो उनसे भी आज आपको छुटकारा मिलने का कोई उपाय दिखेगा और आपके स्वास्थ्य में पहले से काफी ज्यादा सुधार देखने को मिलेगा। आज आपकी सेहत काफी अच्छी रहेंगी। आज लेकिन एक काम जरूर आपको करना होगा। आज आप गौ माता को हरा चारा और आप रोटी जरूर खिलाएं, आपके सभी बिगड़े कार्य बनेंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपको खुशी की प्राप्ति होंगी। जीवन साथी के सहयोग से आप नई प्रॉपर्टी में निवेश कर सकते हैं। आज राशि के स्वामी द्वादश भाव में रहेंगे, जिसके कारण खर्चों में तेजी आएगी और मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है। लेकिन ग्रहों के शुभ संयोग की वजह से कारण आपका भाग्य भी आपको साथ देने वाला है और पिछले कई दिनों से जो काम रुक रहे थे उन कामों को पूरा कर सकोगे। आज आपके पराक्रम में बढ़ोतरी होंगी। कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी, जिससे आपका मन काफी प्रसन्न रहेगा। मित्रों, अगर आप किसी भी काम को लेकर कोर्ट कचहरी में काफी लंबे समय से फंसे हुए थे, काफी लंबे समय से आप किसी योजना को बनाकर कार्य तो कर रहे थे, लेकिन आपका किसी कारण से वह योजना सफल ना हो रहा था, तो उन सभी योजनाओं को पूरा कर पाने में आज आप काफी ज्यादा सफल रहोगे। कार्यक्षेत्र को लेकर भी आपके मन में अलग-अलग प्रश्न, अलग-अलग सवाल उठते रहेंगे। उन सभी कार्यों को पूरा कर सकोगे जो भी आज आप सोचने वाले हैं, जो भी आज आप करने वाले हैं। जीवन साथी के पक्ष से आपको लाभ मिलेगा, मन में प्रसन्नता रहेगी। कार्यक्षेत्र में भी आपका प्रभुत्व जमा रहेगा। आज आप किसी छिंड चिट फंड में पैसा लगाने से बचें, नहीं तो नुकसान उठाना पड़ सकता है।
मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके कार्य क्षेत्र में काफ़ी लाभ होने वाला है। व्यापार, व्यवसाय और करियर को लेकर भी आपको बेहतरीन सफलता की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में भी आपके लाभ प्राप्त होंगे, आपके सहयोगी आपका सहयोग करने वाले हैं और विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों से आपको छुटकारा मिलने वाला है। आपको लाभ होगा आपके धन के क्षेत्र में, मान सम्मान के क्षेत्र में बढ़ोतरी होंगी। मित्रों, जो लोग अविवाहित हैं, अविवाहितों के लिए भी आज का दिन बेहद ही शुभ रहेगा, क्योंकि अविवाहितों को विवाह के बेहतरीन प्रस्ताव मिलेंगे और यह प्रस्ताव आपके जीवन में सकल और सूरत साबित होगा। कार्यक्षेत्र को लेकर भी आपकी सारी योजनाएँ सफल होंगी। आपके विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों में फंसे हुए सारे कार्य भी आज आपके पूरे होने वाले हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज आप किसी गरीब को दान देने का प्रयास करें। दान देने से आपके समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा और जिससे कि आपका नाम बहुत ही फैलने वाला है, नाम आपका गूंजने वाला है और कार्य को लेकर भी आपके सारे संबंधी भी काफी प्रसन्न होंगे। मित्रों, आज आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशि के स्वामी छठे भाव में शनि और बृहस्पति के साथ होंगे तथा चंद्रमा एकादश भाव में रहेंगे, जिसकी वजह से आप कठिन परिस्थितियों से भी आसानी से बाहर निकल पाने में सफल होंगे और विरोधियों का पसीना भी आप छुड़वाने वाले हैं। आप बेहद ही ताकतवर, बेहद ही होशियार और बेहद ही फुर्तीबाज तरीके से कार्य को अंजाम देने वाले हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।